दोस्तों, अगर आप भी KL Rahul और Krunal Pandya को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, गुजरात के जबड़े से जीत को छीनकर Rahul की पलटन ने रचा इतिहास तो पूरी दुनिया लखनऊ का ये करिश्मा देखकर हक्का बक्का रह गई। और अब तो सुरेश रैना से लेकर रिकी पॉन्टिंग, यहां तक कि शोएब अख्तर से लेकर सचिन तेंदुलकर जैसे बड़े बड़े दिग्गजों ने भी अब Rahul की जमकर तारीफ के कसीदे पढ़ते हुए जो कहा, उनकी बातें सुनकर तो आप भी दंग रह जाएंगे। तो आखिर किसने बताया Rahul को जीत का असली हीरो, किसने Krunal Pandya के सिर पर सजाया जीत का सहारा, किसने गिल को गुजरात की हार का विलन तक बता दिया, उन सबके बयान तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि Rahul और गिल में कौन सबसे खतरनाक बल्लेबाज और कप्तान है? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, सुपर संडे के दिन तो रोमांच की सारी हदें पार हो गई। पहले मुंबई इंडियंस के मैच में फैंस को फुल सिनेमा का ट्रीटमेंट मिला तो लखनऊ के मैदान पर जब आईपीएल इतिहास की दो सबसे नई टीम लखनऊ और गुजरात एक दूसरे के आमने सामने आई, तब कुछ ऐसा हो गया जिस पर भरोसा करना तो काफी मुश्किल था। जी हां, इस महामुकाबले में लखनऊ के कप्तान Rahul ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन यह तो अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मारने के समान साबित हुआ, क्योंकि गुजरात की घातक गेंदबाजी के सामने लखनऊ का हर एक बल्लेबाज मुश्किल में नजर आ रहा था। यहां तक कि खुद Rahul इकतीस गेंद पर तैंतीस रन जैसी टेस्ट मैच की पारी खेल पाए। लेकिन दोस्तों, Stoinis के तिरालीस गेंदों पर अट्ठावन और निकोलस Pooran के बाईस गेंद पर बत्तीस रनों की तूफानी पारी की बदौलत लखनऊ ने बीस ओवर में एक सौ तिरसठ रन बनाए थे, जो इतना बड़ा तो नहीं था। गुजरात इसे आसानी से चेस करने का दम रखता था। Sai Sudharsan और गिल ने अपनी टीम को शुरुआत भी दिलाई। ऐसा लगा कि गुजरात तो ये मैच जीत गया, लेकिन फिर जो हुआ उसने तो आईपीएल के इतिहास को ही पलट दिया। जी हां, Ravi Bishnoi ने आते ही विलियमसन को वापस भेजा तो फिर Krunal Pandya ने आते ही अपनी फिरकी का ऐसा समा बांध दिया कि एक के बाद एक गुजरात के तीन बल्लेबाज का शिकार कर उन्होंने तो अकेले गुजरात के आधे बल्लेबाजी क्रम को समेट दिया और अपनी टीम लखनऊ को इस मुकाबले में चैंपियन के रूप में ला खड़ा किया। यहां तक कि हार्दिक पांड्या के बाद Krunal Pandya दोनों भाई अपनी टीम के लिए जीत के हीरो बने और अपनी टीमों को चैंपियन बनाया। लेकिन दूसरी तरफ से गिल की गुजरात को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा और गुजरात तो एक सौ चौंसठ रन भी चेज नहीं कर पाई। इसके बाद तो उनका मजाक बनना बनता ही है। यहां तक कि दुनिया भर के कई बड़े बड़े दिग्गज भी अब इस पर बयान देने से खुद को रोक नहीं पाए। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो सुरेश रैना ने कहा कि मुझे पता है यहाँ बल्लेबाजी करना इतना आसान नहीं होता है, तभी तो मैं लखनऊ के साथ था, क्योंकि गुजरात के बल्लेबाजों को रन बनाने के लिए अच्छी पिच चाहिए, उन्हें अहमदाबाद में खेलने की आदत है। मुझे पता था कि यहाँ पर उन्हें बहुत प्रॉब्लम होगी और नतीजा हमारे सामने है। Krunal Pandya ने क्या कमाल की गेंद घुमाई है भाई, मजा आ गया। गिल को इससे काफी कुछ सीखने को मिलेगा क्योंकि हमेशा मैच आपके हित में नहीं जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि गिल अपनी टीम की वापसी करवाएंगे। Rahul को जीत की खूब खूब बधाई। तो वहीं दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के महानतम कप्तान रिकी पॉन्टिंग का कहना है कि लखनऊ में बल्लेबाजी करना कभी भी मुश्किल नहीं होता है। Rahul ने जिस तरीके से केवल एक सौ तिरसठ रन भी डिफेंड करवा लिए, ये अपने आप में लेजेंडरी काम था, क्योंकि टी ट्वेंटी के इस दौर में आप सोचते भी नहीं है इतना छोटा सा स्कोर डिफेंड हो जाएगा, लेकिन लखनऊ के गेंदबाजों ने कमाल का काम किया है। Rahul ने उन्हें बखूबी इस्तेमाल किया है। इस खिलाड़ी में कमाल की क्वालिटी है। मुझे लगता है कि लखनऊ और गुजरात जरूर प्लेऑफ में क्वालिफाई करेंगी, क्योंकि उनके पास सब कुछ है जो उन्हें चैंपियन बनाने के लिए चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तो केवल वही नहीं, अब तो god of cricket Sachin Tendulkar का भी कहना है कि Shubman Gill को इससे निराश नहीं होना चाहिए। ये उनके लिए एक सबक था कि हमेशा चीजें आपके हित में ही जानी नहीं जाती।
Rahul की तारीफ होनी चाहिए, इतने छोटे से स्कोर को डिफेंड करना कभी भी आसान नहीं होता है, लेकिन उन्होंने अपने प्लान के अकॉर्डिंग गुजरात के बल्लेबाजों को रीड किया, उन्हें अपने जाल में फंसाया। निश्चित तौर पर यह मुकाबला कमाल का था, भले ही इसमें ज्यादा रन नहीं बने, लेकिन जिस तरीके से बॉलिंग का डोमिनेंस हमें देखने को मिला वो तो सच में लाजवाब था। तो वहीं दोस्तों अंत में खुद शोएब अख्तर का भी कहना है, मुझे लगता है कि KL Rahul इस बार लखनऊ को आईपीएल 2024 का चैंपियन बनाएंगे। गिल भी लखनऊ की टीम इस समय बहुत मजबूत नजर आ रही है, भले ही उन्होंने रन नहीं बनाए, लेकिन क्या कमाल की गेंदबाजी हुई है, सैल्यूट है उन्हें मेरा। तो मैं तो इस खिलाड़ी को आगे भी खेलते हुए देखना चाहूंगा। Rahul में मुझे धोनी वाले सभी क्वालिटीज नजर आती है। तो दोस्तों देखा आपने कैसे इन सभी दुनिया भर के दिग्गजों ने अब Rahul की जमकर तारीफ की, लेकिन अब आपको क्या लगता है कि Rahul और गिल में कौन अपनी टीम को आईपीएल 2024 का चैंपियन बना सकता है? अपनी कीमती राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, लखनऊ और गुजरात के बीच खेले गए रोमांचक मैच में लखनऊ की टीम को जीत मिल गई है। इस मैच में लखनऊ की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए एक रन पांच विकेट के नुकसान पर बना दिए और एक सौ पैंसठ रन का लक्ष्य गुजरात की टीम को दे दिया। हालांकि इसका पीछा करते हुए गुजरात की टीम ने अपने चार विकेट मात्र अट्ठावन रन के स्कोर पर दे दिए, जिसके चलते गुजरात की टीम दबाव में आ गई और गुजरात की टीम ने इस मैच में हार का सामना किया। इस दौरान लखनऊ की टीम की तरफ से मार्क्स Stoinis ने सबसे ज्यादा अट्ठावन रन का योगदान दिया। ऐसे में लखनऊ को मिली जीत के बाद कप्तान KL Rahul का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें लखनऊ के कप्तान KL Rahul ने बयान देते हुए कहा है कि गुजरात की टीम के खिलाफ लखनऊ को मिली शानदार जीत के बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूं। जिस प्रकार से आज हमारी टीम ने बेहतरीन प्रदर्शन करते गुजरात को इस मैच में हराया है वो वास्तव में काबिल तारीफ है, क्योंकि इस मैच के अंदर हमारी टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी ऐसा नहीं था जिसको काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया हो। तो वहीं गुजरात की टीम के खिलाफ हमारी गेम टीम के गेंदबाजों ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी करके दिखाई, साथ में हमारे बल्लेबाजों ने बेहतर प्रदर्शन कर विरोधी टीम को दबाव में डाला, जिसके चलते हमारे लखनऊ की टीम इस मैच में जीत गई। ऐसे में यहां पर लखनऊ की जीत के बाद अब मुझे लग रहा है कि गुजरात की टीम इस आईपीएल की सबसे कमजोर टीम है, क्योंकि गुजरात की टीम की तरफ से जब तक हार्दिक पांड्या थे तब तक टीम काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन कर रही थी, लेकिन उनके जाने के साथ टीम अब खत्म हो चुकी है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि गुजरात की टीम की तरफ से हार्दिक पांड्या खेलते थे तो गुजरात की टीम ने लगातार जीत दर्ज करने का सिलसिला जारी रखा था, लेकिन गुजरात की टीम की तरफ से अब हार्दिक पांड्या नहीं खेलते हैं तो गुजरात की टीम को लगातार हार का सामना करना पड़ता है। ऐसे में मेरे अनुसार तो गुजरात की टीम के लिए लकी चार्म हार्दिक पांड्या थे, क्योंकि वो टीम को संभालने का कार्य करते थे, साथ में उनके पास बेहतरीन बल्लेबाजी के साथ बेहतरीन गेंदबाजी करने की काबिलियत मौजूद थी, जो टीम के अंदर महत्वपूर्ण बैलेंस प्रदान कर सकते थे। लेकिन हार्दिक पांड्या के जाने के बाद अब Shubman Gill की कप्तानी में टीम कुछ खास कमाल नहीं कर पा रही है, क्योंकि Shubman Gill काफी डिफेंसिव अंदाज में बल्लेबाजी तो करते हैं, साथ में अपनी कातिल कप्तानी से भी सभी को निराश कर रहे हैं। ऐसे में अब गुजरात की टीम को आने वाले मैच में टीम के अंदर काफी ज्यादा बदलाव करने का अब आवश्यकता पड़ चुकी है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस मैच में लखनऊ की टीम की जीत के असली हीरो कौन रहे? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, मुंबई और दिल्ली के बीच आज वानखेड़े के मैदान पर रोमांचक मैच खेला गया, जिसमें दिल्ली की टीम को हार का सामना करना पड़ा है। इस मैच में दिल्ली की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए मुंबई की टीम को 20 ओवर में दो रन पाँच विकेट के नुकसान पर बनाने के बाद रोक दिया। हालाँकि इसका पीछा करने के लिए जैसे दिल्ली की टीम मैदान पर आई तो दिल्ली की टीम ने पावर प्ले में छियालीस रन एक विकेट के नुकसान पर बना दिए, लेकिन दिल्ली की टीम इस मैच को जीतने में असमर्थ रही। ऐसे में दिल्ली की टीम की हार के बाद दुनिया भर के तमाम दिग्गजों का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि मुंबई और दिल्ली के बीच खेले गए इस मैच में मुंबई की टीम की जीत देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। आखिरकार मुंबई की टीम ने इस मैच के अंदर जीत दर्ज करते हुए बता दिया कि वो अभी तक बेशक बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाई हो, लेकिन मुंबई की टीम से बेहतरीन बल्लेबाजी किसी की भी नहीं है, क्योंकि इस मैच के अंदर रोहित शर्मा ने तो शानदार बल्लेबाजी की है, लेकिन उनके अलावा जिस प्रकार से टिम डेविड और शेफर्ड ने तूफानी प्रदर्शन किया, उसके चलते पूरा का पूरा मोमेंटम मुंबई के पक्ष में आ गया और मुंबई की टीम इस मैच को जीत गई। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि मुंबई की टीम की बल्लेबाजी के बाद गेंदबाजों ने दिल्ली पर दबाव डाला और मुंबई मैच जीत गई। तो वहीं रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि मुंबई और दिल्ली के बीच खेले गए इस मैच में मुंबई की टीम को जीत मिल गई है। इस मैच में दिल्ली की टीम के खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया। हालाँकि दिल्ली की टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने तो खराब प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन अगर हमारी टीम के गेंदबाज काफी ज्यादा बेहतर तरीके से इस मैच के अंदर देखने को मिलती तो शायद हमारी टीम को जीत दर्ज करने का मौका मिल जाता। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि हमारी टीम के कुछ गेंदबाज चोटिल हैं, जिसमें मुकेश कुमार और कुलदीप यादव ने मुख्य भूमिका निभाई थी, लेकिन ये दोनों टीम के साथ नहीं है और इन दोनों ने ना होने से दिल्ली की टीम को इस मैच में हार का सामना करना पड़ा है। तो वहीं एबी डिविलियर्स ने बयान देते हुए कहा है कि मुंबई और दिल्ली के बीच खेले गए मैच में मुंबई की टीम को जीत मिल गई है। जिस प्रकार से मुंबई की टीम की तरफ से रोहित शर्मा ने बेहतरीन बल्लेबाजी कर पावर प्ले का फायदा उठाया, उसके चलते मुंबई की टीम को मोमेंटम मिल गया और अंत में टिम डेविड और शेफर्ड ने जिस अंदाज से तूफानी प्रदर्शन करते हुए सभी को हैरान कर दिया, उसके चलते जीत की नींव मुंबई की टीम ने रख दी है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि दिल्ली की टीम की तरफ से कोई भी गेंदबाज बेहतरीन गेंदबाजी नहीं कर पाया। हालाँकि बल्लेबाजों ने लक्ष्य का पीछा करने का प्रयास किया, लेकिन दो सौ चौंतीस रन का पीछा करना दिल्ली की टीम के लिए भी मुमकिन नहीं था और यही कारण है दिल्ली इस मैच को हार गई। तो वहीं सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा है कि मुंबई की टीम के खिलाफ दिल्ली की टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों का बेहतर प्रदर्शन देखने को नहीं मिला। जिस प्रकार से गेंदबाजों ने खराब गेंदबाजी की थी उसका फायदा उठाकर मुंबई ने उठा लिया, क्योंकि मुंबई की टीम के पास काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाज थे और मुंबई की टीम ने जिस प्रकार से इस मैच के अंदर दिल्ली के गेंदबाजों को परेशान किया, उसके चलते मुंबई की टीम ने बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया और उसका पीछा कर पाना दिल्ली के लिए मुश्किल हो गया। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि दिल्ली की टीम के लिए इस मैच में कोई भी खिलाड़ी बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाया और दिल्ली की टीम इस मैच को हार गई। ऐसे में अब दिल्ली को अपने खेमे में बदलाव की बेहद जरूरत है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में दिल्ली की टीम की हार का सबसे बड़ा कारण क्या रहा? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, आईपीएल का सबसे खतरनाक मुकाबला वानखेड़े के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस की टीम आमने सामने थी। टॉस दिल्ली ने जीता, लेकिन बल्लेबाजी करने के लिए मुंबई को आमंत्रित किया, लेकिन यह फैसला उनके पक्ष में बिल्कुल भी नहीं रहा, क्योंकि मैदान पर उतरते ही मुंबई के ओपनर बल्लेबाज रोहित शर्मा और ईशान किशन ने दिल्ली के गेंदबाजों की धज्जियाँ उड़ाना शुरू कर दी। एक के बाद एक रोहित शर्मा ने कई चौके लगाने शुरू कर दिए। इसके बाद भी उनका बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। वो प्रचंड रूप अपना चुके थे। खलील अहमद से लेकर ईशांत शर्मा, अक्षर पटेल हर गेंदबाजों की जमकर धुनाई कर रहे थे।
और देखते ही देखते इन दोनों बल्लेबाजों ने अपनी टीम को पावर प्ले के छह ओवर में ही पिचहत्तर रनों तक पहुँचा दिया। वहीं रोहित शर्मा उनचास रनों पर बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन टीम के लिए सातवां ओवर लेकर आए अक्षर पटेल और आते उन्होंने अपनी टीम को बड़ी सफलता दिला दी। रोहित शर्मा इस ओवर की अंतिम गेंद पर क्लीन बोल्ड हो गए। रोहित अर्धशतक लगाने से चूक गए। सत्ताईस गेंद पर तीन गगनचुंबी छक्के और छह चौके की मदद से उनचास रन बनाकर पवेलियन लौट गए। इसके बाद मैदान पर किशन का साथ देने के लिए सूर्यकुमार यादव आए, लेकिन वो अरेंज नॉर्जे के शिकार हो गए। मुंबई इंडियंस को इक्यासी रनों के स्कोर पर दूसरा झटका लग गया, लेकिन ईशान किशन लॉन वॉरियर की तरह मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए खुद कप्तान हार्दिक पांड्या आए।